गुड मॉनिंग कैसे हो आप सब लोग और आज सुबह के शुरुवात हुई है जैसे सब के घरों में होती है काम की तो मैं आज उटके पहले अपना ही रूम आज में को साफ करना है पहले क्योंकि मेरा ही रूम सबसे ज्यादा बिखरा रहता है तो यह देखिए टब में मैं बच्चों के पहले टोइस भर दे रही हूं और इधर देखे मेरी रात में वीडियो बच्चों को हमवर्क करा हो इस सब है तो मेरी इधर नीचे गद्दे पर बुक्स फैली रहती है तो यह मेरी टेबल है मैं आपको पहले भी दिखाई इस मेरे को बहुत पसंद है तो मैं इसमें साही रखके किनारे रख दूंगी फिर मैं यह गद्दे यह हलके है तो मैं यह उठा के जिसमें नीचे काम करते रहती हूं चोप दो तो जिनी जुँ दूल और जितना होता हो निकल ज तो यह दोनों इसको स्विंग मना के खेल लेते स्वारी स्लाइड बना के सुबह के फिर जब वह सारे काम हो गए जारू पोच्छा उसके बादा इन नाष्टे की वारी तो नाष्टे में आज मैंने बच्चों के लिए नहीं रेसिपी क्राई की है कोई बहुत वैसी रेसिपी होते हैं कि नहीं होते है बस मैंने मुष्किल से 5-6 इम आजा जैसे कि आशेर बच्चों को बस एक हम टेस्ट हो जा अरा मैं देख ही लूंगी किस entsprech है रही है कि नहीं आय है हैं और चलिए है चलते हैं तो ये देखे जब इसको उठाबाया तो अच्छा अच्छा आया है और जर Stirven जानके चलीकन क्वार जाभु नार्पयात لم Kerry पर झाले जाए ह। 신क्राबया चैरिपमत भी तो कर दीवस यह में दानल सों हुआं है而已 तो अच्छा बन जाएगा उसके साथ से हम लोग का हो गया है नाश्रे का टाइम तो बच्चों के लिए तो मैं ने बना दिया था आपको दिखाये तो और मैं खा रही हूं सबसी पनाटा मिंडी की सब्जी आज बनाई है तो लीजिए आप लोग भी ठाइए अच्छी सी बनीए चटपटी सी अब जाके खाना के लिए अब जाके काम निपता है पूरा जारू फोचा पता है अब ऐसी थोड़ी सी गरम हवासी चलने लगी है ना मिंस में को अभी से ऐसा लगता है कि जासे नहीं थोड़ी सी क्या मैं बोलू लूदू नहीं चलना है बसक्री लेकिन गरम हवासी चलते हैं जिसके वज़े से बहुत जल्दी दून हो जाता है कभी गभी ऐसा होता है ना अपने घरों में अमोग सोचते है कि एक रूम में पोच्छा लगा लिया है फिर अब ऑल हम लोग गिनके लंच करने जारे है और यहां यह देखिए दाल में मैंने चौंक लगाई है एक दम बढ़िया चटपटी मिल्ची वालिया जमाएं इधर मैंने बनाई है भिंडी और एस उसल यह देखिए मैंने बच्छों का काट कर दिया है बीट रूट और इधर है हमारी सालेड और इधर देखिए मैंने फिर से एक पुदीने वाला रायता बनाया है बुंदी का बच्छों को भी बहुत पसंद आता है थोड़ी सी गर्मी होने लगी तो मैं सोच रही हो मैं थोड़ी से खाना खिलाने मैंने स्टार करते हैं और यह देखिए तरह मारा सब्सक्राइब करते हैं तो चलिए खाना डेड़ी है एक साथ बैठके खाते हैं तब तक देखते हैं बच्चे क्या करते हैं और बच्चे ऐसाच हमेशा की तरह उधर करना है यह देखूं कि अच्चा क्या करते हैं तो चलिए और आज मैंने क्या कि आप गरम पानी पीते हैं तो मैंने आहिन का यह सिपर निकाला है तो देखें मेरी थाली रेड़ी है तो देखें मैंने सालड इधर रायता इधर दाल और दाल में जरूरी मेरी यह जो मिर्च तो यह देखें घी उपर उपर आगया है यह से घटका लगता है बिंडी तो आईए आप लोग भी खाईये में साथ तो यह देखें मेरे बच्चे खाने है हम माओ के लिए यह सबसे मेंस एक अच्छा मोमेंट होता इधर बच्चे चोटे होते हैं और आप पुरा मन से खाना वनाई है और उसके बाद वो मन से खाते हैं तो मैं अगो बहुत अच्छा लगता है और अभी मैंने कुछ दिनों इन दोनों के अपने आप से खाना खिलाना सिखाया है तो अपने हैसाब से बहुत अच्छे से खा लेते हैं आप लोग और अभी अजरे सुबह बोली हूं शामके चार और यार मतलब अप सब्सक्राइब काम ना खतम ही नहीं होते हैं अपना वह तो मेरे थोड़ा स्कूल का हो जाता है कुछ मेरे युट्यूब का हो जाता है वह ही है बट साथ में जब से यह ओनलाइन यूनों क्लास चलने लगी है तो बच्चों का और हैड़ है मैं को इतनी टेंशन होने लगती अभी से कि वो हमवार्क बेजना है शाम को मिन्स चार बजी के पहले बेजना रहता है पूरा सब को समिशन करना रहता है तो अब भी मतलब आज यह लुग जल्दी खाना खाली आथ तो जल्दी सो गए ते और अभी शाम को उड़ गए तो मैं जल्दी सो मतलब जिसे नहीं एक एम सा लगता है कि यह हमें पूरा ही करना है तो बस मैंने वह पूरा क्यमत्रीट करवाया है और अभी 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 लुग जस नहीं पर पोर्च में ही अंनरी बैट बॉल खेले तो मैंने को रहा कितना रिलाक्स हूँ और यह ना यह मैंन करता है लुग डूर फुले और आप यह देखरो मेरी बिंदी ना देव मेरी बिंदी बिल्कुल ही रहने देता है एक तो मुझे स्वेटिंग जादा होती है पसीना भी बहुत रहता है तो जल्दी निकल भी जाती है अब तो गन्मी होने भी लगी और जैसी देख लेता है जब यह काम कुछ इवन चाइवाय पीकी जब आप निफ्टो ना तो आपको फिर क्या लगते है यार आप शाम को ग्या बनेगा फिर सोच हो यह है वही बरतन वही जाडू वही करकर के घर कितने दिन हो गए है कि घर के बाहर में नहीं देखा है कैसा क्या है कितने लोग नि तो अभी मैं जाओंगी देखती हो खाने का क्या सीन है मैं मैं मना लूंगी या कुछ पी वह कर लेंगे फिर मैंने सोच आई कि यार और कुछ नहीं करूंगी अगर मैं कोई मूवी मिल गए तो मैं मूवी देख लूंगी और देख लोग कुछा पाने लगा है बाल बाल बा तो प्लीज अगर आप लोग सब्सक्राइब करते हो तो भला ही नहीं देखो एलिस वीडियो ही चला दिया करो तो हम लोग के लिए अच्छा रहेगा अच्छा इतना सेंस क्योंकि थोड़ा सा मन में न मोटिवेशन आदे कि नहीं हां लोग देख रहे हैं लोग इंट्रस्ट इस तरीके से तो प्लीज थोड़ा सा अप लोग help कर दो तो हम लोगों के लिए ये चीजे करना और असान हो जाएगा और अच्छा हो जाएगा और खुशी से करेंगे और मन से करेंगे तो मैं आपसे यही कहना था हर बार यही कहती हूँ तो चलिए चलते हैं आगे के next के का करती हूँ और मिलती हूँ आपसे रात में आज शाम को मैं हम लोगों ने सोचा कि हम लोग अपने लिए बनाएंगे नुट्रेला की सब्जी वह थोड़ी सी चेटपटी सी ही अच्छी लगती है तो फिर मैंने बच्चों के लिए एकदम साधी सिंपल सी बना दी थी मूंग कि खिच्डी क्योंकि दिन में पूरा खाना खाया है ता शाम को इनों ने स्राउस खा लिये थे तो यह देखे खिच्डी बनके हमारी ड़ी होगी बसमें चौंक लगाएंगे और चौंक हम लोग इसमें अलब से लगाते हैं कुछ लोग साथ में दे रहते हैं और आप देख किया मैं को समझ नहीं आ रहा है वीडियो कहां से स्चार्ट करो क्या है बज रहे हैं रात के एक मिन्स अचा भी तो लाइट है तो आपको देखे रहा है नहीं पौन है और इने देखिए यह कैनम की गोटी लेके बैटे हुए इनको कैनम खेलना है और वेद बहुत अच्छे स्चेट बेटी वोट इंहें कुछ asured गये द तो मैंके साथ बैठी हम ठीज़ा है उनको फिरसे दूद दि आ एक कौशने में कैसे इसे मुषक करने तो सो Giselुंग मेरे साथ ही राये कि अपना एक पढ़ाई का वीडियो वीडियो कुछ बनाया अपना स्कूल का पूरा काम मैंने बैठके कर रही ती दर देखिए मेरी टेबल लगी हुई है वैसे तो हमारे पास वैसी टेबल हैं जिसमें बच्चे पढ़ते हैं वो जो पतली सी वो इसकी आते हैं बट ये ना चौ जाओ अच्छा सब पर गुड़ नाइट बोलो अच्छा गुड़ नाइट बोलो तो चलिए अब ये तुपर सोते हैं मलते हैं आप से कल और ये करवटे बदलते हुए तो चलिए आज का व्लोग में है यह एंड करती हूं मिलती हूं आप से कल मिलती हैं